नमस्कार, जुड़ चुके हैं The Earth News के साथ और मैं आपके साथ रोमी केरनी। और ये अपडेट इस समय Rajouri से आ रहा है। Rajouri के थाना मंडी इलाके की बात करें तो वहां से ये अपडेट सामने आ रहा है और बताया जा रहा है कि 32 स्टूडेंट्स जो हैं, एक प्राइवेट एजुकेशन इंस्टीट्यूशन की बात की जाए तो वहां 32 स्टूडेंट्स जो हैं वो COVID positive पाए गए हैं। और उसके बाद अगर बात की जाए तो इन सभी बच्चों को, यानी कि इन सभी जो छात्र छात्राएं थे, इन्हें जो है आइसोलेटेड कर दिया गया है। आपको पूरी जानकारी के मुताबिक बता दें कि आज जो ये स्कूल है पहली बार खुला, जिस तरीके से आदेश दिया गया है कि स्कूल्स को ओपन करने की बात की जा रही है, लगातार कहा जा रहा है कि जो हायर सेकेंडरी स्कूल्स हैं उन्हें ओपन किया जाए ताकि बच्चे जो हैं एक बार फिर जो है अपनी पढ़ाई को शुरू कर सके। जो ऑनलाइन मोड से स्टडीज़ चल रही थी अब उसे ऑफलाइन की तरफ जो है करने की कोशिश की गई थी। और जब स्कूल पहली बार खुला गया और अगर बात की जाए स्कूल खुलने के बाद वहाँ पर हेल्थ डिपार्टमेंट का जो है उसकी टीम पहुंची और उसके द्वारा जो है टारगेट सैंपलिंग जब शुरू की गई तो उस दौरान जो है 32 स्टूडेंट्स जो हैं इस सैंपलिंग के दौरान पॉजिटिव पाए गए हैं। और उसके बाद अगर बात की जाए तो सीएमओ Rajouri जो हैं डॉक्टर शमीम, उनकी तरफ से भी साफ कहना है कि जब ये सैंपलिंग आई है इसके बाद इन सभी बच्चों को जो है एहतियातन तौर पर आइसोलेट कर दिया गया है। और आगे भी अगर कोई जानकारी के मुताबिक यही बताया जा रहा है कि आगे भी इस तरीके से जो सैंपलिंग है वो लगातार जारी रहेगी ताकि ये जो कोरोना है उस पर रोक लगाई जा सके। क्योंकि लगातार जिस तरीके से मैंने आपको सुबह भी एक अपडेट दिया था जिसमें ये जानकारी दी थी कि लगातार ये अंदेशा जताया जा रहा है कि तीसरी लहर जो है संभव हो सकती है, तीसरी लहर जो है दस्तक दे सकती है कोरोना की, जिसके लिए साफ जो है डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशंस जो हैं उन्हें ये साफ तौर पर जो है एलजी साहब की तरफ से ये कह दिया गया है कि 15 अक्टूबर तक जो फर्स्ट फेज है, यानी कि पहली डोज जो है कोविड वैक्सीनेशन की, उसे कंप्लीट करना ज़रूरी होगा। और वहीं अब इससे अगर बात करें तो इन 32 स्टूडेंट्स के आने के बाद जो है एहतियातन तौर पर स्कूल्स को भी बंद कर दिया गया, यानी जिन एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के ये बच्चे वहाँ पर पॉजिटिव पाए गए हैं उन्हें भी बंद किया गया है। और अब आगे किस तरीके से इस पर पूरा रहेगा, क्या-क्या वहाँ पर स्टेप्स लिए जा रहे हैं, उस पर खासा ध्यान दिया जा रहा है। और साथ ही साथ जो सीएमओ Rajouri हैं, यानी कि चीफ मेडिकल ऑफिसर Rajouri हैं डॉक्टर शमीम, उन्होंने ये साफ किया कि लगातार जो है कोशिश की जा रही है कि इस तरीके से सैंपलिंग ली जाए ताकि जो COVID positive लोग हैं उन्हें जल्द से जल्द आइसोलेट किया जा सके। इससे पहले आपको बता दें कि रविवार को यानी कि कल संडे के दिन भी जो है 4 बच्चे जो हैं पॉजिटिव पाए गए थे और उसके बाद भी उन जो अलग-अलग ये स्कूल्स के बच्चे थे उन्हें भी जो है वहाँ पर स्कूल्स को बंद कर दिया गया और इन बच्चों को भी आइसोलेट किया गया है। तो लगातार जो है Rajouri से अगर बात करें तो मामले सामने आ रहे हैं, लगातार जो है वहाँ से जो बच्चों की संख्या है वो बढ़ती हुई नजर आ रही है, यानी कि स्टूडेंट्स जो हैं वो बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। तो इस पर लगातार जो है नजर बनाई हुई है, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन लगातार अपना काम कर रही है। सैंपलिंग पर जो है काफी ज्यादा जोर दिया जा रहा है, क्योंकि शुरुआत से ही अगर बात करें तो कोरोना की शुरुआत से ही ये जोर दिया गया है कि इससे बचाव के लिए ज़रूरी है कि पहले सैंपलिंग जो है वो हो जाए, उसके बाद उसका ट्रीटमेंट, उसके बाद उसके जो प्रिकॉशंस है वो लेना बड़ा ज़रूरी है। तो लगातार जो है एडमिनिस्ट्रेशन लोगों को फिर एक बार सचेत करती हुई नज़र आ रही है कि बहुत ज़रूरी है कि अगर आप घर से बाहर निकल रहे हैं तो COVID positive अप्रोप्रिएट यानी कि कोविड अप्रोप्रिएट बिहेवियर का खासा ख्याल रखें, भीड़ भाड़ वाले इलाकों से दूर रहें, वहां पर अगर जा रहे हैं तो बिल्कुल अपने जो प्रिकॉशंस हैं उनको ज़रूर फॉलो करें, क्योंकि ये एक बड़ी खबर है कि 32 स्टूडेंट्स जो हैं एक प्राइवेट एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के जो है Rajouri के थानामंडी इलाके में जो है पॉजिटिव पाए गए हैं। एहतियातन तौर पर जो ये इंस्टीट्यूशन है इसे बंद कर दिया गया है और जितने भी ये 32 स्टूडेंट्स हैं इन्हें आइसोलेट कर आगे का जो पूरा ट्रीटमेंट है वो शुरू कर दिया गया है और कोशिश की जा रही है कि सैंपलिंग जो है ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में की जा सके। और वहीं अगर बात करें एलजी एडमिनिस्ट्रेशन की तो उन्होंने ये साफ किया है कि पंद्रह अक्टूबर।